हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम सृजन बदोनिया जी की एक वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे एक अच्छी बात बढ़िया विंटेज गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था और जो चेकमेटिंग पैटर्न इस गेम में यूज़ किया गया है वो कम से कम मैं कह सकता हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। शुरू करते हैं, Paul Morphy की गेम है तो खतरनाक मूव तो होना ही है और इवन Paul Morphy यहाँ एक नाइट लेस खेल रहे हैं, विदाउट नाइट खेल रहे हैं। और इनके सामने जो खेलने वाले खिलाड़ी थे Thomas Jefferson Bryan. फ्रेंड्स, ये गेम खेली गई थी New York में। शुरू करते हैं ई फोर के साथ। यहाँ Paul Morphy ने शुरू किया, ई फाइव यहाँ थॉमस जेफरसन ने खेला, then knight F three, knight C six, bishop C four, Italian game, bishop bishop C five, B four gambit, bishop takes B four, C three, bishop को वापस सी फाइव स्क्वायर पर ले जाना होगा। उसके बाद White ने यहाँ कैसल किया डी सिक्स, then हुआ डी फोर, बिशप वापस गया बी सिक्स स्क्वायर पर, then D takes C five, D takes C five और यहाँ क्वीन गई बी थ्री स्क्वायर पर। एज ऑब्वियस सारे बिल्कुल वही सेम मूव्स हैं, लेकिन आगे की गेम बहुत अच्छी है। वेल, यहाँ एफ सेवन पॉन पर अटैक है तो इसका डिफेंस यहाँ पहले हुआ क्वीन को एफ सिक्स स्क्वायर पर ले जाकर, then हुआ बिशप बी फाइव, नाइट पर प्रेशर बनाए, लेकिन यहाँ ब्लैक बहुत कुछ कर सकता था। I think bishop को लाना भी कुछ हद तक ठीक था, लेकिन यहाँ बिशप गया ई सिक्स स्क्वायर पर, D seven square was better option. Queen पर अटैक है, क्वीन गई ए फोर स्क्वायर पर और यहाँ इस पॉइंट पर I think C six square पर थोड़ी देर के लिए White विनिंग है। शायद यहाँ इस पॉइंट पर बिशप भी वापस जा सकता था, एक अच्छी ऑप्शन हो सकती थी, लेकिन यहाँ पर ब्लैक ने किया knight g goes to E seven. सोचना ठीक है कि उन्हें यहाँ अब कैसल भी करना है जितना जल्दी हो सके, लेकिन बिशप आया जी फाइव स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स यहाँ पर सारा इस गेम का पूरा चेकमेट सीक्वेंस सेट हो चुका है। मूव नंबर ट्वेल्व है, क्वीन पर अटैक बना है, क्वीन गई जी सिक्स स्क्वायर पर और कोई दूसरा स्क्वायर नहीं है। अब ब्लैक कैसल नहीं कर सकता क्योंकि White यहाँ ने White ने यहाँ किया bishop take C seven, king take C seven ही करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ ये नाइट पिन है। और इसके बाद हुआ bishop take C six, B take C six होने के बाद आया knight take C five, knight take C five होने के बाद यहाँ क्वीन पर अटैक है और अगले मूव में बहुत अच्छी चेक आएगी और फिर आप यहाँ समझ सकते हैं होगा क्या इस गेम में। यहाँ से क्वीन गई थी E six F six square पर, सॉरी फॉर that. Well, फिर हुआ knight takes C six with check. King अगर यहाँ लाइट स्क्वायर्स पर आता है तो ऑब्वियस है डिस्कवर्ड चेक का खतरा रहेगा ही रहेगा। तो किंग वैसे E eight square was better, कितना नुकसान हो जाता क्योंकि नाइट ये जाएगा कहाँ, नाइट के जाने के लिए कोई ऐसा खतरनाक स्क्वायर भी नहीं है जाए जा सके। वेल, यहाँ ब्लैक ने अपने नाइट को लिया एफ एट स्क्वायर पर। एफ एट स्क्वायर पर नाइट को लेने के बाद ऑप्शंस काफ़ी लिमिटेड हो गई हैं और अगर आप यहाँ चेकमेटिंग पैटर्न के मास्टर हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं कि क्वीन से कितनी खतरनाक चेक आने वाली है। उसके बाद यहाँ ये नाइट बाकी का काम कर ही देगा, लेकिन प्रॉब्लम है कि ब्लैक की क्वीन बिल्कुल सही स्क्वायर पर है जहाँ से वो E seven square E seven pawn का डिफेंस कर पा रही है, तो इसीलिए शायद White ने पहले किया ई फाइव।
क्वीन को डिफ्लेक्ट करवाने की कोशिश की तो क्वीन गई जी फाइव स्क्वायर पर, और क्वीन के जी फाइव स्क्वायर पर आने के बाद यहाँ इस ई सेवन स्क्वायर का डिफेंस अभी भी खत्म नहीं हुआ है, तो इसीलिए White ने यहाँ पहले किया एच फोर और यहाँ अब ये क्वीन कहीं भी नहीं जा सकती। तो क्वीन गई जी फोर स्क्वायर पर आस्किंग फॉर क्वीन एक्सचेंज, और शायद Paul Morphy इसी मूव का वेट कर रहे थे क्योंकि आया मूव क्वीन ए थ्री चेक का। किंग ई एट स्क्वायर पर नहीं आ सकता, अदरवाइज यहाँ डायरेक्टली चेकमेट होगी, और जो चेकमेटिंग पैटर्न को समझते हैं वो समझ चुके होंगे कि यहाँ किस तरह की चेकमेट होने वाली है। किंग गया जी एट स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट ई सेवन चेक, किंग गया एफ एट स्क्वायर पर, देन हुआ knight G six in fact double check, यहाँ नाइट से भी और क्वीन से भी। क्वीन ऑब्वियस है, E eight square not an option क्योंकि चेकमेट होती है, तो किंग फाइनली लैंड करेगा जी एट स्क्वायर पर, then queen F eight check, और इस नाइट की मदद से यहाँ पर क्वीन रखी गई है, इट मीन्स क्वीन किंग से क्वीन नहीं ली जा सकती, तो रुक टेक्स एफ एट करना ही होगा, then knight E seven check, और यहाँ ब्लैक अपने ही पीसेस से चारों ओर से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से यह नाइट बड़े ही आराम से चेकमेट कर पाया। फ्रेंड्स, क्या कमाल की गेम है। मुझे पूरी उम्मीद है सृजन जी की बताई हुई गेम आप सभी लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye.